Let us celebrate spirit of the game. Super coaching लाया है दिल से चैंपियन सेल। ये सेल चलेगा 20 से 22 ऑफ नवंबर तक। अब मिलेंगे exclusive offers and discount on all super coaching. अगर आप कर रहे हैं इन एग्जामिनेशन की तैयारी तो जाइए आज ही इस ऑफर का लाभ उठाइए। Let us celebrate spirit of the game. Super coaching लाया है दिल से चैंपियन सेल। ये सेल चलेगा 20 से 22।
हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे और स्वस्थ होंगे और बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी बेहतर तरीके से। कहते हैं कि बेहतर करने की तलाश में अपने आप को इतना डुबा लीजिए कि आपको जब बेहतर मिले तो लगे कि यार मेहनत कम, मतलब जो मेरी मेहनत थी उसके हिसाब से नहीं मिला। तो अपने आप को इस तरीके से आप अपने आप को तैयार कर लीजिए, इतना मजबूत बना लीजिए कि आपको जो मिले वो लगे कि हाँ यार मेरी पढ़ाई और मेरे हिसाब से ये मेरे लिए कमजोर है। तो वो हमेशा आपको प्रेरणादायक होगा और वो आपको हमेशा आगे की तरफ ले जाने का एक प्रयास करेगा। जैसे आप अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, जैसे मैं अगर बात करता हूं, जैसे जूनियर असिस्टेंट की बात करते हैं, यहां पर UP triple S C junior assistant की बात करते हैं, तो इसमें आपको, आपको पता है ये पीईटी के आधार पे होनी है, तो ये प्रक्रिया आपकी प्रारंभ हो चुकी है जिसमें आप बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर लाइव क्लासेस बहुत शानदार से तरीके से चल रही है और जहां पर मैं आपको रीजनिंग पढ़ाता हुआ दिख जाता हूं। चलिए तो दोस्तों आज के सेशन को प्रारंभ करेंगे बहुत ही शानदार जबरदस्त तरीके से। Welcome करते हैं आप सभी साथियों का, प्रणाम करते हैं आप सभी को, नमस्कार करते हैं। आइए पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा। कोशिश करिए ज्यादा से ज्यादा सवाल करने की, कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम क्वेश्चन का आंसर बताया जाए, कोई बच के ना जाने पाए एक भी सवाल, इस बात को याद रखना, कोई भी एक भी सवाल बच के नहीं जाना चाहिए, चाहे जो हो जाए, एक सवाल बच के नहीं जाने देंगे। चलिए शुरुआत करेंगे और बताने का प्रयास करेंगे। देखो यहां पर कवि क्या कहता है, कविता करता है। इस करुणा कल्पित हृदय में वेदना असीम गरजती। क्या कहता है, इस करुणा कल्पित हृदय में वेसना वेदना असीम गरजती। तो जिस तरीके से कवि कविता को करता है, कविता का पाठ करता है, उसी तरीके से यहां पर देखिएगा परिच्छेद, यहां पर कहता है गीत काव्य, यहां पर गणित साहित्य, और उसके बाद लेखक वीडियो, और यहां पर कहता है उपकरण वीडियो। बताने का प्रयास करें आप सभी बच्चे, बताइए।
जैसे कविता क्या कहता है, कवि क्या कहता है, कविता को लिखता है, कविता का पाठ करता है। उसी तरीके से लेखक क्या करता है, पुस्तक को लिखता है। उसी तरीके से लेखक किसको लिखता है, पुस्तक को लिखता है। बहुत शानदार सी पुस्तकें हैं। मैं आपसे कहूं कि पढ़ाई के साथ साथ कभी-कभी आप अपनी रोचक रोचकता अलग-अलग क्षेत्र में भी थोड़ा सा बना करके रखिए, यकीन मानिए उससे आपको लाभ भी मिलता है। कभी-कभी किसी किसी ना किसी की ऑटोबायोग्राफी पढ़ा करिए, जब थोड़ा समय मिले तो किसी की ऑटोबायोग्राफी पढ़ लीजिए और भी चीजें पढ़ लीजिए, थोड़ा प्रेरणा प्रेरणा सूचक चीजें हो जाती हैं। आपको मालूम है गांधी गांधी क्यों बने, जब गांधी ने टॉलस्टॉय और इनको सबको पढ़ना शुरू किया। आप ये देखिए जिंदगी में हमेशा आप देखेंगे तो पढ़ाई का बहुत महत्व रहा है। जो भी महान व्यक्ति हुए हैं वो हमेशा अलग-अलग क्षेत्र के साहित्य और अलग-अलग क्षेत्र के ज्ञान पढ़ते रहे हैं। तो पढ़ाई खूब किया करिए। 12 से 37 बनाने का प्रयास आपको करना है, तो बारह तिहाई छत्तीस कर दीजिए और यहां पर प्लस एक कर दीजिए, सैंतीस हो जाएगा। मतलब अगर मैं आपसे कहता हूं सैंतीस को अगर मैं फिर से तीन से गुणा कर दूं, यदि मैं सैंतीस को तीन से गुणा करने का प्रयास करता हूं, सात सात चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस का एक हासिल आया दो, तीन त्रिक का नौ, नौ दो ग्यारह, और यहां पर कितना मैं जोड़ दूं तो चौदह हो जाएगा, मतलब प्लस तीन जोड़ दूं तो, मतलब अगर मैं यहां पर यहां पर मैं अगर प्लस तीन जोड़ दूं तो ये चौदह हो जाएगा। तो कहने का आशय यह है कि अगर मैं इसको अगर तीन से गुणा कर देता हूं, देखिए चार तीन बारह का दो हासिल है एक, और तीन दूनी तीन एक तीन, तीन एक चार, और यहां पर तीन सौ तैंतालीस, मतलब इसमें हमने पांच जोड़ दिया। बात क्लियर है, एकदम साफ शब्दों में यह बात क्लियर हो जाती है, तय हो जाती है। इधर देखिए, मतलब यहां पर क्या किया गया है, तीन से गुणा करके प्लस एक किया गया है, यहां पर तीन से गुणा करके प्लस तीन किया गया है, यहां पर तीन से गुणा करके प्लस पांच किया गया, यहां पर तीन से गुणा करके प्लस सात किया गया है बच्चों, और आगे क्या किया जाएगा, तीन से गुणा करके प्लस नौ किया जाएगा। यहां पर कितना हो जाएगा ध्यान से देखिएगा, यहां पर देखिए फोर एट गुणे तीन, आठ का आठ सोलह, आठ त्रिक चौबीस का चार हासिल है दो, चार तीन बारह दो चौदह का चार हासिल है एक, यहां पर देखिए यहां पर कितना हो जाएगा, तीन जीरो जीरो एक हासिल एक, और तीन एक तीन चौंतीस हो जाएगा। और यहां पर जब नौ जोड़ दोगे, नौ चार तेरह, यहां पर कितना हो जाएगा इकतीस सौ तिरपन। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत शानदार, बहुत शानदार। सर वीडियो डाउनलोड करने का ऑप्शन 24 घंटे बाद आता है, वीडियो डाउनलोड करने का ऑप्शन डियर 24 घंटे बाद आता है, तुरंत नहीं आता है। लाइव क्लास या जब तक क्लास प्रोसेसिंग में होती है ना, होता क्या जब एक बार क्लास खत्म होती है तो प्रोसेसिंग में चली जाती है, फिर उसके बाद उसका डाउनलोड का ऑप्शन आता है। यहां पर कपाल, उसके बाद नस्त अस्थि, यहां पर कहता है किन, और उसके बाद ग्रास, यहां पर कहता है ग्रासिका। बताइए क्या अलग हो जाएगा, आंसर बताने का प्रयास करिए आप। अरे भैया बताइए, बताइए किल क्या होता है? आप पढ़ करके भी बता सकते हैं। नहीं सर होता होगा मेरे भाई, ऐसे कैसे नहीं होता, होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। मैं अभी आपको क्लास के बीच में दिखाऊंगा, आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा। देखिए अगर मैं बात करता हूं, देखिए यहां पर ग्रासिका की बात कर सकते हैं, नासास्थि की बात कर सकते हैं और यहां पर ग्रासिक कपाल की बात कर सकते हैं। ये ह्यूमन बॉडी के अंतर्गत पाया जाता है, लेकिन पंख इंसान के अंदर नहीं होता है, इस बात को याद रखिएगा। ह्यूमन बॉडी में आपको कभी पंख देखने को नहीं मिलता है, ह्यूमन बॉडी में आपको कभी पंख देखने को नहीं मिलता। थोड़ी सी तबीयत नासाज है तो एनर्जी में थोड़ा सा डाउन हो सकता हूं, लेकिन आप अगर सहयोग और समर्थन करते रहेंगे, बेहतर तरीके से एक बार शेयर कर देंगे सेशन को, तो मुझे नहीं लगता है कि शायद मैं आपको डाउन होता नजर आऊंगा, ठीक है ना। चलिए मेरे दोस्त देखो, यहां पर कहता है कौन सा अक्षर नहीं बनाया जा सकता है। ध्यान से देख करके बताने का प्रयास करिए, कौन सा अक्षर प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है, कौन सा अक्षर प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है, बताइए ना, देख करके बताने का प्रयास करें फटाफट। टाइमर मेरा कहां चला गया, जादू यहां पर है, देखिए और बताइए। बी वाला, चलिए आपने कहा कि सर ये वाला नहीं बनाया जा सकता, A A I I S S L L E, यहां पर देखिए ई लिखा हुआ है जो आपका प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। थोड़ा और तेजी के साथ दोस्तों चलेंगे। हमारे पास अगला क्वेश्चन देखिए, बताइए क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए और बताने का प्रयास करें क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए और बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इधर बताइए क्या हो जाएगा। यहां पर देखिए ये आपका एक प्रकार का एनालॉजी है। एनालॉजी किस फॉर्मेट पे है? ये क्लासिफिकेशन के फॉर्मेट पे। ये एनालॉजी तो जरूर है आपकी, लेकिन क्लासिफिकेशन के फॉर्मेट पे। ये एनालॉजी तो जरूर है दोस्त, लेकिन क्लासिफिकेशन के फॉर्मेट पे है। अब बताइए क्या किया जाए। एनालॉजी तो जरूर है लेकिन क्लासिफिकेशन के फॉर्मेट पे। भाई 10 से 70 77 बनाना तो बहुत आसान है, 10 से 77 बनाना तो बहुत आसान है। देखिए आपने 10 को 7 से गुणा कर देना है, कितना हो जाएगा ये 70, और 70 में प्लस 7 कर देना है, कितना हो जाएगा 77, 77 हो गया। चलिए और 77 का दुगना कर दीजिए, सात दूनी चौदह और सात दूनी चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन, इसमें से माइनस तीन कर दीजिए, एक सौ इक्यावन हो जाएगा। तो क्या एक में प्लस सात किया गया और दूसरे में क्या माइनस तीन किया गया? या इसी के फॉर्मेट में कुछ बनाने का प्रयास करें। जैसे यहां पर माइनस तीन किया हमने, और अगर गुरु यहीं पर मैं ऐसे कर दूं, सात गुणे आठ बराबर कितना हो जाएगा, वो सॉरी यहां पर देखिए सात की जगह पे हमने क्या कर देना है, यहां पर देखिए हमने सात को किससे गुणा कर देना है, सॉरी दस को, हमने दस को किससे गुणा कर देना है, दस को हमने आठ से गुणा कर देना है। देखो जब हम दस को आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोस्तों अस्सी हो जाएगा। अस्सी में अगर मैं माइनस तीन कर दूं, अस्सी में अगर मैं माइनस तीन कर दूं तो कितना हो जाएगा सतहत्तर। ये भी तो तरीका है एक भाई, ये भी तो एक मेथड है, इसमें क्या बुराई है, यहां पर इसमें क्या बुराई है, है?
भाई ये भी तो तरीका है एक बनाने का। जैसे देखिए आठ अठाई चौसठ, देखिए आठ को आठ से गुणा कर दीजिए, कितना हो जाएगा sixty four, sixty four plus three कर दिया आपने। यहां पर देखिए इसके बाद सिक्सटी सेवन को हम किससे गुणा कर देते हैं, दुगना कर देते हैं। सात दूनी चौदह चार हासिल है एक, सात दूनी चौदह चार हासिल है एक, छह दूनी बारह एक तेरह, माइनस तीन कर देते हैं। तो यहां पर कितना हो गया, ये आपका सिक्सटी सेवन हो गया, और यहां पर कितना हो गया, ये ये कितना हो गया, देखिए वन थर्टी वन हो गया। अगले में वेरीफाई करिए, यहां पर देखिए चार को आठ से गुणा कर देते हैं, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस में प्लस तीन कर देते हैं, क्या हो जाता है पैंतीस। देखिए सब जगह पे प्लस तीन किया गया, लेकिन यहां पर माइनस तीन किया गया, ड्यू टू दिस रीजन ये आपका गलत है। समझ गई बात? ये अच्छा सवाल है, ये अच्छा सवाल है, समझ रहे हैं ना? आ गया उत्तर। हमने क्या करना है, हमने क्या करना है, समझ गए ना, यही होता है। देखिए जो पहली संख्या है उसको आठ से गुणा किए और दूसरी संख्या को दो से, तो पहली संख्या को आठ से गुणा करके माइनस तीन करके क्या आ रहा है, ओ प्लस तीन करके क्या आ रहा है दूसरी संख्या, दूसरी संख्या का दोगुना करके माइनस तीन करके क्या आ रहा है तीसरी संख्या। समझ गए बात को? हाँ या ना बताइए, जल्दी से बताइए। इसको देखिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं थोड़ा सा, देखिए कुछ थोड़ा सा बड़े क्वेश्चन है। देखिए बच्चों जो डायरेक्शन टेस्ट का क्वेश्चन होता है उसमें क्या करना है, जैसे लिखता है अनीता एक बिंदु ए से प्रारंभ करती है, अनीता एक बिंदु ए से प्रारंभ करती है और 30 मीटर दक्षिण की ओर चलती है, फिर बाएं मुड़ती है और 40 मीटर। देखो ये जैसे हमारा बिंदु क्या हो गया ए, अनीता जो है एक बिंदु ए से प्रारंभ करती है और एक देखिए अनीता एक बिंदु ए से प्रारंभ करती है और 30 मीटर दक्षिण की ओर जाती है, 30 मीटर, फिर उसके बाद लेफ्ट में मुड़ती है, देखिए लेफ्ट यही हो जाएगा, फिर लेफ्ट मुड़ती है और 40 मीटर जाती है। सवाल यहां पर आता है फिर वह बाएं मुड़ती है और 30 मीटर जाती है, फिर वह बाएं मुड़ती है और 30 मीटर जाती है, फिर वह बाएं मुड़ती है और 70 मीटर जाती है। ओ माय गॉड अनीता इतना क्यों चल रही हो तुम, अनीता इतना क्यों तुम चल रही हो, हम लोगों के लिए संघर्ष बना दे रही हो। यहां पर देखिए इसको देखिए 30 हो जाएगा, ये पॉइंट था। इसके बाद वो फिर से क्या मुड़ती है, बाएं मुड़ती है और 70 जाती है। यहां पर देखिए 40 हो गया और ये 30 हो गया, 70 हो गया। आगे की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। बिंदु बी पर पहुंचती है, बिंदु ए से बी के बीच की दूरी, भाई बिंदु ये ए था और ये बी है, कितना है 30 मीटर, 30 मीटर पश्चिम, 30 मीटर क्या हो जाएगा पश्चिम हो जाएगा। थोड़ा और तेजी के साथ बताइए ना, नहीं बता रहे हैं, गलत बात है, और तेजी के साथ थोड़ा सा करिए ना कोशिश। देखिए जब तक आप प्रयास नहीं करते हैं चीजों को करने का तब तक चीजें होती नहीं है। मैं कितना भी कोशिश कर लूं लेकिन आप प्रयास जब तक नहीं करेंगे दोस्त, चीजें आपके हिसाब से नहीं होंगी। चलिए अगला सवाल बताइए। देखिए मैं आपको जो बता रहा हूं ध्यान से सुनिएगा। Which two signs should we interchange to make the given equation is correct? आपके सामने एक सवाल रखा जाता है, किन दो इक्वेशन को आपस में चेंज कर दिया जाए जिससे इक्वेशन सही हो जाए, किन दो साइन को आपस में चेंज कर दिया जाए। हमेशा एक तरीका मैं आपको बताता चला आया हूं शुरू से, मैं शुरू से आपको ये बताया कि डिवाइड को फोकस करना है, आपको डिवाइड पे ही फोकस करना है। देखिए यहां पर ये इससे आराम से डिवाइड नहीं हो रहा है, ये इससे आराम से डिवाइड नहीं हो रहा, तो ढूंढते हैं कहां पर डिवाइड हो रहा है। लेकिन यहां पर आप देखोगे तो ये आराम से डिवाइड हो जा रहा है। मैं हमेशा से आपसे कहता चला आया हूं कि सबसे पहला स्टेप जो होगा वो आपका डिवाइड करने का होगा। जब आपने यहां पर डिवाइड कर दिया और यहां पर आपने माइनस कर दिया, तो एक्चुअल में बॉडमास के रूल के अनुसार क्या बना, देखिए यहां पर तेरह बनता है प्लस पंद्रह होता है, पंद्रह गुणे आठ होता है माइनस छियानवे होता है भागे चार हो जाता है। आप यहां पर देखेंगे तेरह प्लस कितना हो जाएगा, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह पंद्रह पचहत्तर, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह अट्ठे कितना हो जाएगा एक सौ बीस, एक सौ बीस माइनस कितना हो जाएगा चार दूनी आठ और चार चार चौके सोलह, और यहां पर कितना हो जाएगा एक सौ, कितना हो जाएगा एक सौ तिरानवे माइनस कितना हो जाएगा चौबीस। जब आप हैं पंद्रह अट्ठे कितना होता है एक सौ बीस, यहां पर कितना हो जाएगा एक सौ तैंतीस हो जाएगा, एक सौ तैंतीस माइनस चौबीस आप करेंगे कितना हो जाएगा एक सौ नौ, आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्त एक सौ नौ आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। यही करना था और यही आपको बताना था, ठीक है ना। चलिए प्रदीप बहुत शानदार, प्रदीप, मनीष, अजीत, विकास, विराट, दामिनी, सभी साथी एक बार इसको बताएं। मैं आप सभी का आंसर देखना चाहता हूं, प्लीज एक बार आप कमेंट करके इधर बताइए प्लीज। उदय जी, उदय जी बताइए, बताइए, विराट जी बताएं, आप सभी प्लीज बताने की कोशिश करिए। देखिए होता क्या है, जैसे यहां पर अट्ठारह है, अठारह, बत्तीस, उनसठ, निन्यानबे, आप इसको क्या करेंगे, आप आराम से इनके बीच का गैप निकाल लेंगे, इसके बीच का आप गैप निकाल लेंगे। थोड़ा सा तबीयत खराब है लेकिन मैं बड़ा दिन भर आज बीमार ही था, लेकिन फाइनली मैंने सोचा कि लास्ट में चलिए क्लास ले लेते हैं, थोड़ा सा राहत मिल जाएगी। जैसे देखिए यहां पर अट्ठारह हो गया बच्चों, बत्तीस हो गया, उनसठ हो गया, यहां पर निन्यानबे हो गया, यहां पर क्वेश्चन मार्च हो गया, दो सौ अट्ठारह हो गया। अगर आप यहां पर देखते हैं तो कितने का फर्क आपको दिखता है, बाईस का फर्क दिख जाता है। दोस्त बताइए ना कितने का फर्क दिख जाता है, बाईस का। आप कहेंगे क्या सर नशे में है आप क्या, मैं कहूंगा सॉरी। तब यहां पर कितने का फर्क दिखता है, चौदह का फर्क दिख जाता है। यहां पर देखिए कितने का है, यहां पर सात जोड़ दीजिए और ये दो सत्ताईस का फर्क दिख जाता है। यहां पर देखिए नौ में से नौ गया जीरो, यहां पर देखिए चालीस का फर्क दिख जाता है। सवाल ये आता है कि यहां पर आपको क्या दिखता है, देखिए चौदह छह तेरह का फर्क दिख जाता है, यहां भी आपको तेरह का फर्क दिख जाता है और आगे भी तेरह का होगा। तो थोड़ा सा हल्का सा तवज्जो देंगे तो आपको पता चल जाएगा यहां पर तिरपन हो गया। तो नौ तीन बारह का दो हासिल है, एक पांच तीन, यहां पर देखिए नौ पांच चौदह एक पंद्रह हो जाएगा, एक सौ बावन। तो क्या एक सौ बावन है आप सभी का? बहुत शानदार, एक सौ बावन आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाना है, ठीक है ना। अगला सवाल देखिएगा, कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है। अच्छा ये सवाल देखिए, मैं 20 सेकंड क्यों लगाया हूं, लिखा हूं मैं 20 सेकंड क्यों लिखा हूं, इस बात पे थोड़ा तवज्जो देने वाली बात है। देखिए मैं 30 सेकंड क्यों लिखा हूं, देखिए दो वर्ग के बच्चे होते हैं, मतलब ये जो 20 सेकंड था ना, ये क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करने के लिए था, एक्चुअल में क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करने के लिए था। मैं नॉर्मली बताऊं, कभी कभी ये इस क्वेश्चन को करने के मात्र तीन तरीके होते हैं, याद रखिएगा तीन तरीके होते हैं। पहले देखिए जो हमारी पोजीशन होती है, ये क्वेश्चन हमेशा तीन तरीके से होता है, चौथा तरीका नहीं है इसका। पोजीशन का आपको क्या करना है, जोड़ या गुणा, जोड़ या गुणा करना है, पहला तरीका। पोजीशन का क्या लिख देना है आपको, रिवर्स। क्या लिख देना है, रिवर्स। रिवर्स लिख करके उसका जोड़ या गुणा करना है, रिवर्स का जोड़ या गुणा होना है। और तीसरा तरीका होता है आपका नंबर ऑफ लेटर, तीसरा तरीका होता है नंबर ऑफ लेटर, फिर उसमें कुछ मल्टीप्लाई या कुछ और कर देना है। तो अगर मैं बात करता हूं, यहां पर देखिएगा ये थोड़ा टाइम टेकिंग क्वेश्चन हो जाता है। सी का मतलब तीन, ए का मतलब एक, बी का मतलब दो, एल का मतलब बारह, ई का मतलब पांच, एस का मतलब नौ। इसका आप रिवर्स एक बार जोड़ करके बताइए फटाफट तेजी के साथ, कोई दो लोग जोड़ करके बताएं। सी का मतलब एक्स, एक्स का मतलब चौबीस, ए का मतलब जेड, जेड का मतलब छब्बीस। यहां पर इसका एक रिवर्स भी मैं लिख दे रहा हूं, देखिए ये तुरंत कर लेना, अगर बड़ा नंबर दिया हो ना तो तुरंत कर लेना है आपको, किसी का मुंह नहीं देखना है। मतलब अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें उत्तर चाहिए तो भाई किसी का मुंह मत देखो, अपने आप से तुम करना शुरू कर दो, दोनों तरीके को फॉलो कर लो। पंद्रह, यहां पर ई का मतलब कितना हो जाएगा बाईस, और यहां पर उन्नीस का मतलब कितना हो जाएगा एच हो जाएगा, एच का मतलब कितना हो जाएगा आठ। इन दोनों का आंसर बताइए जोड़ के, बताइए इन दोनों का आंसर जोड़ करके बताइए। अगर मैं जोड़ू तो देखिए छह तीन नौ, नौ पांच कितना हो जाएगा चौदह, और चौदह पांच उन्नीस, उन्नीस दो कितना हो जाएगा, जोड़ के देखिए छह तीन नौ, नौ पांच, नौ पांच कितना हो जाएगा चौदह, और चौदह पांच कितना हो जाएगा सी एक्स, एक्स का मतलब चौबीस होता है, सॉरी एक्स का मतलब कितना होता है चौबीस होता है, यहां पर चौबीस हो जाएगा। यहां पर देखिए छह चार दस, दस दस बीस, बीस बीस तीस, तीस का जीरो हासिल आया तीन, और यहां पर देखिए दो दो चार दो छह दो आठ, आठ एक नौ, नौ नौ के बाद कितना हो जाएगा नौ तीन बारह हो जाएगा एक सौ बीस। अगर एक सौ बीस को आप किससे गुणा कर दें, दो दो चार दो छह से एक सौ बीस सौ छह से गुणा कर दे कितना हो जाएगा, सात सौ बीस आ जाएगा। मतलब ये कंफर्म हो गया, एग्जैक्टली ये कंफर्म हो गया कि ये रिवर्स है। मतलब ये क्या है, ये रिवर्स का सम करके मल्टीप्लाइड बाई कितना, एक दो तीन चार पांच छह किया गया। मतलब हमने क्या करना है, इसका हमको इसका रिवर्स करके नंबर ऑफ लेटर से मल्टीप्लाई करना है। ये तरीका है भैया। फिर उसके बाद हम क्या कर सकते हैं भाई, आप इसका पूरे का रिवर्स लिखिए, कोई जोड़ पाए तो बताइए। देखिए मैं लिख दे रहा हूं N Z M W L, यहां पर देखिए, यहां पर देखिए L O L O R M. भैया कोई इसको जोड़े और बताए क्या हो जाएगा, कोई जोड़ा हो तो बता दीजिए, कोई कोई अगर जोड़ा हो तो प्लीज बता दीजिए, जिसने भी इसको जोड़ा हो बता दीजिए, किसने जोड़ा है, कोई ऐसा है जो जोड़ा हो। चलिए जो भी आप जोड़ेंगे इसको, इसको सम करके दो दो चार दो छह दो आठ, आठ से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, डन। इसको जोड़ करके आठ से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, डन। देखिए क्वेश्चन तो मैं छोड़ ही सकता हूं, उसमें कोई इश्यू नहीं है, लेकिन सवाल यह है ना कि अब आपके जहन में वो बात आ गई कि नंबर ऑफ लेटर किया गया था, नंबर ऑफ लेटर का मल्टीप्लाई किया गया था, ठीक है ना, डिजिट से मल्टीप्लाई। जी डिजिट से ना रे बक, डिजिट का मतलब क्या होता है, जैसे यहां पर देखो जेड का मतलब कितना होता है 26, और डिजिट का मतलब क्या होता है, डिजिट का मतलब क्या हो गया टू एंड सिक्स हो गया, ये डिजिट हो गया। वहां पर मल्टीप्लाई किया गया है नंबर ऑफ लेटर से, किससे, अक्षरों की संख्या से, किससे भैया, अक्षरों की संख्या से, कितने अक्षर हैं। क्लियर है बात? चलिए अभी बात बराबर, इधर देखो, इधर आ जाओ। इसको कैसे बनाते हैं देखो, सभी राजा, जितने भी राजा होंगे सबको आपको एक गोले में रख देना है। सभी राजा को आपको क्या बना देना है, रानी बना देना है। और कुछ रानी क्या है, सैनिक है, सैनिक टाइप वाली रानी जो जंग में जाकर के लड़ती थी। और उसके बाद सभी सैनिक क्या है, मजबूत हैं। सैनिक हो तो मजबूत तो हो गए ही। यहां पर देखिए क्या है, मजबूत है, मजबूत हैं बेचारे, मजबूर हैं, ईश्वर जाने। कुछ मजबूत राजा हैं, कुछ मजबूत क्या है, राजा हैं। राजा और मजबूत के बीच कोई रिश्ता नहीं है, राजा मजबूत क्यों रहेगा। यहां पर कहता है कुछ रानियां मजबूत हैं, बिल्कुल रानियां, इतनी रानी बहुत मजबूत है, ये पकड़ के तुम्हारी ऐसे ऐसे शरीर पकड़ के ऐसे मार देंगे, तुम्हारी कमर टूट जाएगी। ऐसे पकड़ेंगी तुमको और ऐसे पैर पे ऐसे मार के कट से तुम्हारी कमर तोड़ देंगे, इतनी मजबूत रानियां हैं। तो इनसे दूर रहना, बाकी राजा ही कमजोर है उसी से जाके निपट लेना, रानी से तो मत लड़ना। नहीं तो मन में आए कि ओ my God रानी साहबा आ गई, इन्हीं से लड़ लेते हैं और शासन पे कब्जा कर लेते हैं, साम्राज्य पे कब्जा कर लेंगे। पता चला रानी तलवार निकाल के पेट के अंदर इस सवाल का उत्तर बताइए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर बताने का प्रयास करें आप। यहां पर कहता है दहेज के विरोध करने वाला व्यक्ति महिलाओं और स्वयं का सम्मान करता है। मतलब अगर आप दहेज का विरोध करते हैं तो समझ लीजिए कि महिलाओं की भी आप रिस्पेक्ट करते हैं और स्वयं की भी रिस्पेक्ट करते हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा। मतलब याद रखना, दहेज न लेना है ना देना है, यही आपके मन में चलना चाहिए। वो अलग बात है कि नौकरी पा जाओगे तुमको बोलना ही नहीं पड़ता है, सामने वाला कहेगा अरे भैया ठीक है यार, वो ले लिया, बुलटिया ले लिया। यहां पर कहता है दहेज का विरोध करने वाला व्यक्ति महिलाओं और स्वयं का सम्मान करता है। यहां पर कहता है दहेज लेने वाले के पास स्वयं का सम्मान नहीं होता है। दूसरा, जो पुरुष दहेज नहीं लेते हैं वो महिलाओं का सम्मान करते हैं। जो महिलाओं का सम्मान करते हैं मतलब जो दहेज नहीं लेते हैं वो सीधा सीधा सम्मान है भाई। भाई उस आदमी ने अपनी बेटी दे दी आपको, उससे ज्यादा क्या चाहिए? जिसने इतने दिन तक अपने पास रखा, बड़ा किया, उसको इनने आपको दे दिया, आपके ऊपर भरोसे पे उससे शादी करा दी आपसे, इससे ज्यादा क्या चाहिए आपको? और दहेज लेने वाले के पास स्वयं सम्मान नहीं होता, ये गलत बात है भाई। कुछ लोगों के पास सम्मान होता है, कुछ लोग दबा दबाव में दे देते हैं कि रख लो यार, तुम्हारे घर समझो, बस वही है, सब तुम्हारे है, ले जाओ, एकलौती बिटिया है, हम केका लेके जाओ, सब तुम्हारे बाबू, ले जाओ, सब तुम्हारे है। तब आदमी मजबूरी में ले लेता है, ना ना करते हुए भी उसको बेचारे को मिल जाता है कि भाई माँ बाप इतनी संपत्ति बनाए थे, इकलौता लड़का है, और उधर देखे तो इकलौती लड़की है भाई, कहें बस दोनों लोगों का क्या है, दोनों लोगों की शादी करा दी है, वो भी प्रॉपर्टी लड़के लड़की की, ये भी प्रॉपर्टी लड़के लड़की की, दहेज लिए ना लिए सब बराबर भाई, सब पैसा तुम्हारे पास है, ससुर जी भी कमा रहे हैं तुम्हारे लिए, तुम्हारे पिताजी भी कमा रहे हैं तुम्हारे लिए, सब तुम्हारे लिए है। मार्थ ने लिंडा से कहा तुम्हारी माता के पिता इकलौती पुत्री। यहां पर देखिए, यहां पर किसकी बात करते हैं? मार्थ ने लिंडा से कहा तुम्हारी माता के पिता, मतलब ये लिंडा हो गई, तुम्हारी माता के पिता मतलब नाना, तुम्हारी माता के पिता का इकलौता पुत्र मतलब इसका माम, इसका भाई, इसका भाई, इसका भाई मतलब इनका पुत्र की इकलौती बहन, की इकलौती बहन, की इकलौती बहन मेरे पिता की पत्नी है, मेरे पिता की पत्नी है, मेरे पिता की पत्नी है। तो कुल मिलाकर के यहां पर क्या हो गया, लिंडा का मार्थ से क्या रिश्ता, लिंडा मार्थ की क्या हो जाएगी, बहन, सिस्टर हो जाएगी। अपने भाई बहन में ऐसे बैठ के खेल रहे थे, दे आर प्लेइंग टुगेदर कि अच्छा ये बताओ कि बताओ ना बहन की तुम्हारी माता के, लिंडा सुनो ना, तुम्हारी माता के पिता के इकलौते पुत्र की इकलौती बहन मेरे पिता की पत्नी है। लिंडा ने उनको मार्थ को मारा एक कंटाप खींच के, सीधा सीधा नहीं बोल सकते हो कि मैं तुम्हारी बहन हूं।
कान के नीचे पट से एक कंटाप मारा। देखिए सवाल यही आता है ना कि आप ज्यादा परेशान करेंगे तो अगर आपकी सिस्टर बड़ी है तो आपको दो कंटाप मार देगी। अलग बात है कि थोड़ा सा जब आप बड़े हो जाते हैं तो उससे लड़ाई करने लगते हैं। भाई के केस में ऐसा नहीं होता है, भाई से जब थोड़ा, भाई आपसे थोड़ा और बड़ा हो जाता है तो आप और जाते हैं, लेकिन बहन से जैसे जैसे आप बराबर जाते हैं बहन आपको मारती है तो उससे लड़ने लगते हैं कि अरे तुमने मारा कैसे मुझको। यहां पर इस सवाल को देखिए और बताने का प्रयास करिए, बताइए जल्दी से, बताइए क्या हो जाएगा। बस इसका क्या किया गया, स्थान परिवर्तन किया गया है, बस इसका क्या किया गया, स्थान परिवर्तन कर दिया गया या माइनस वन प्लस वन। देखिए हमेशा कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन आपको हमेशा दिखे तो सबसे पहला काम क्या करना है, एम का मतलब तेरह हो गया बच्चों, और सी का मतलब तीन हो गया, और डी का मतलब चार हो गया, एन का मतलब चौदह हो गया। अगर आप यहां पर देखते हैं तो देखिए तेरह एक चौदह हो रहा है, तीन एक चार हो रहा है, मतलब अंतिम अक्षर से कोडिंग है। किससे कोडिंग है भैया, अंतिम अक्षर की कोडिंग है। किसकी कोडिंग है, अंतिम अक्षर की कोडिंग है। यहां पर देख भी देख लीजिए, हे भैया ये क्या है, यहां पर देखिए आगे, यहां पर देखिए, यहां पर भी अंतिम अक्षर की कोडिंग है, तो लास्ट लेटर कोडिंग है, तो कितना हो जाएगा, यहां पर एम हो जाएगा, यहां पर पी हो जाएगा, यहां पर जे हो जाएगा, यहां पर यू हो जाएगा, यहां पर बी हो जाएगा, यहां पर कितना हो जाएगा, डी हो जाएगा, यहां पर ओ के बाद, यहां पर ओ के बाद क्या उतना हो जाएगा, पी हो जाएगा, और यहां पर एल के बाद क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा। ये आपका बनके तैयार हो जाएगा। कुल मिलाकर के सीधा सीधा आप ये देख पाएंगे कि जो ओ सॉरी एम क्यों लिखा हूं यहां पर, यहां पर O, O P J U, O P J U B, B D Q M, O P J U B D P M, ये आपका बनके तैयार हो जाएगा। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, एक ऑप्शन आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सवाल पहली बार जो पूछा गया था, ऐसे जो बड़े बड़े सवाल आए थे, ये यूपीएसआई में इतने बड़े बड़े इसके बॉडमास के सवाल आए थे। यकीन मानिए बॉडमास के इतने बड़े बड़े सवाल यूपीएसआई में पूछे गए थे। आप कहेंगे क्या बात करते हैं सर, क्या बात करते हैं, ये तो लेटेस्ट न्यूज है। लेटेस्ट न्यूज नहीं है भैया, पुराने क्वेश्चन है, ये पुराना सवाल है, लेटेस्ट नहीं है। लेटेस्ट होता तो क्या बात थी। यहां पर सारी चीजें आपकी ये यूपीएसआई में ऐसे ही पूछा गया था, ठीक है ना। बताइए दोस्त क्या हो जाएगा जल्दी से। ए का अर्थ कितना है आपका, प्लस है। सी का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई है। ए का मतलब कितना था, प्लस था। बी का मतलब कितना था, माइनस था। और ए का मतलब कितना था, प्लस था। डी का मतलब कितना है, डिवाइड है। और डी का मतलब कितना है आपका, डिवाइड है। ये आपके सामने बना है, बस सॉल्व भी करना है और क्या। आपने बचपन में पढ़ा था, आज मैं फिर से बता देता हूं बॉडमास के बारे में। जब बॉडमास होता है तो बी फॉर क्या होता है, ब्रैकेट ही सबसे पहले सॉल्व भी किया जाता है। किसको सॉल्व किया जाता है, ब्रैकेट को। कौन बताएगा करेक्ट आंसर? पैंसठ। क्या बात है अनीता, वाह अनीता वाह, कसम से बता रहे हैं, वाह अनीता वाह, जियो शेर, क्या बात है, बहुत जबरदस्त। अनीता ने सबसे पहले बताया, अरे थोड़ा तो शर्म करो बाकी लोगों, थोड़ा तो बाकी लोग थोड़ा तो एक पैसे का थोड़ा सा वो आ जानी चाहिए अंदर की, क्या बात है, बहुत शानदार जबरदस्त बताया, अभिषेक भी बता रहे हैं। चलिए यहां पर देखिए पंद्रह चौके साठ माइनस, यहां पर देखिए यहां पर कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा चौंतीस, चौंतीस प्लस चौबीस, यहां पर भाग करना है किससे, आठ से। सॉल्व कर लेते हैं, आइए देखिए चौंतीस प्लस चौसठ, चौंतीस प्लस चौसठ माइनस चौंतीस, चौंतीस से चौंतीस कट गया। इसके बाद देखिए आठ का आठ सोलह, आठ त्रिक कितना हो जाएगा चौबीस, आठ चौक आठ त्रिक चौबीस तीन, तो यहां पर कितना हो जाएगा है पंद्रह चौके साठ था ना, यहां पर, यहां पर कितना था पंद्रह चौके साठ, ये जीरो लिखा था, ये जीरो, यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पर कितना बचा आपका दो बचा, यहां पर तीन दो पांच, यहां पर कितना हो जाएगा पैंसठ। सॉल्व कर लीजिए आ जाएगा आंसर। बस आपको वैल्यू पुट करके पैंसठ निकाल देना है, बस बात खत्म, ठीक है ना। चौंतीस में से ये ये छत्तीस में से कितना गया, छत्तीस में से चौंतीस गया आपका दो ही बचा ना, छत्तीस में से चौंतीस गया आपका दो बचा, ठीक है। देखिएगा थोड़ा आगे पीछे हो जाता है, हमने सुन लिया था तब मेरा दिमाग में वही चल रहा था। कहते हैं आप रात में गश्त कर रहे हैं, जैसे देखिए जब आप यूपी पुलिस कांस्टेबल बन जाते हैं या एसआई बन जाते हैं तो इसको कहते हैं कि निर्णयन क्षमता, इसको कहते हैं। जब आप यूपी पुलिस कांस्टेबल या एसआई बन जाते हैं तो आपकी ये निर्णयन क्षमता का सवाल है। किसका सवाल है भैया? निर्णयन क्षमता का सवाल है। जैसे कहां पर लिखता है निर्देश, आप रात में गश्त कर रहे हैं और आप कहीं से भाग रहे एक युवक, युवा लड़के से मिलते हैं। याद रखिएगा यूपी पुलिस कांस्टेबल में ये सवाल ऐसे ही पूछे, मतलब जब आप कांस्टेबल या दरोगा बन जाते हैं तो ऐसे ही सवाल, परिस्थितियां आपके सामने आएंगी। यहां पर लिखता है आप रात में गश्त कर रहे हैं और आप कहीं से भागता हुआ एक युवक या लड़के से मिलते हैं। आप लड़के से पूछते हैं कि वह बताए, बताता है कि उसके पिता उसे मार रहे थे और वह अपने घर से भाग रहा है, आप क्या करेंगे? यहां पर कहता है आप लड़के की सुरक्षा करके उसे सुरक्षित घर उसको ले जाएंगे, उसके माता पिता में उसको पर नजर रखने के लिए कहेंगे। दूसरा, आप लड़के को घर ले जाएंगे और जांच करेंगे कि उसका कथन सही है या नहीं, उसके अनुसार उसके पिता के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। दूसरा, आप लड़के को पुलिस स्टेशन ले जाएंगे और उसके पिता को बा, बाल शोषण के आरोप में गिरफ्तार कर लेंगे। तीसरा, आप लड़के को भाग जाने भाग जाने देंगे और उसके पिता को बाल शोषण के आरोप में गिरफ्तार करेंगे। क्या करोगे तुम? क्या करोगे? पापा ने मारा है, क्या करोगे? पापा ने मारा है, पापा ने मारा है, 112 पे कॉल कर देंगे, हेलो पुलिस, पापा मेरे पापा मुझे मार रहे हैं, मेरे पापा मुझे मार रहे हैं। आप क्या करेंगे? सबसे पहले आप उस बच्चे को लेकर के उसके घर जाएंगे और देखेंगे क्या वाकई में उसके पिताजी ने उसको लादा है। जब पिताजी ने उसको पकड़ के लादा है, दही के बेल्ट है बेल्ट, झाड़ू झाड़ू, बल्ले बल्ला, जब पिताजी पता चल जाएगा पिताजी ने ही इसे पीठी झुका करके गोते गोता धमे धम लादा है, तो आप पुलिस वाले, आप ऐसे पुलिस जिम्मेदारी आप समझाएंगे कि देखिए गलत बात है, हम बता दे रहे हैं, तुम्हारा लड़का है का मतलब थोड़ी ना है कि तुम उसका मारते रहोगे, तुम्हारा लड़का है तो कायदे में रहो, तुम्हारा लड़का है, देश की, देश की, देश का नागरिकों है, तुम्हारी जिम्मेदारी हम मानते हैं, लेकिन एक तुम मार ना देखो। अब अगली बार, अगली बार तुम अगर मारो तुम्हारे ऊपर बाल शोषण लगाए दे, धमकी दे दीजिए, समझा देंगे, लेकिन फिर उसके बाद पिताजी उसको धई के पुलिस बुलाओगे, धई के पकड़ के ए ए चाटी और मारेंगे। और खुदा न खास्ता लौंडा फोन कर दिया 112 पे, तो पापा ही पता चला कि जेल चले गए। अब पूरा समाज भाई साहब कहेगा रे गजब निर्लज्ज लड़का है, अपने पापा को जेल भेज दिया मारने के चक्कर में। तो इसलिए सभी पापाओं से, मम्मियों से, चाचाओं से, चाचियों से निवेदन है कि कृपया करके ऐसा काम ना करें, बच्चों को मारे मत। एक सुबह सूर्योदय के समय अनु खेल रही थी। ये सूर्योदय का समय है, यहां पर क्या हो जाएगा आपका, ये सूर्य हो जाएगा और ये क्या हो जाएगी, छाया हो जाएगी। सूर्योदय के समय खेल रहे थे और एक जंक्शन पर दिव्या से मिलती है। दिव्या की परछाई अनु के ठीक बाईं ओर पड़ रही थी। अच्छा एक बात याद रखिएगा, जब आदमी ऊपर होगा तो उसका राइट हैंड इधर होगा और जब उसका मुंह नीचे होगा तो उसका राइट हैंड इस साइड में होगा। एग्जैक्टली ये कंडीशन आपकी क्रिएट होगी। कहते हैं दिव्या की परछाई अनु के बाईं ओर पड़ रही थी। दिव्या की जो परछाई है वो अनु के बाईं ओर पड़ रही थी। दिव्या की जो परछाई है वो अनु के, देखिए इधर बाईं ओर, मतलब बायां पोर्शन तो ये हो गया ना, मतलब यहां पर इस तरफ मुंह ऊपर करके कौन खड़ा है, यहां पर अनु खड़ के मुंह करके खड़ी है। तो कहता है कि मतलब ये कौन बच गई, दिव्या। दिव्या किस दिशा में देख रही थी, दिव्या दक्षिण की ओर देख रही है, अनु उत्तर की ओर देख रही है। अनु किस ओर देख रही है, उत्तर की ओर देख रही है। बात खत्म। नॉर्थ, क्या बात है, बहुत शानदार, बहुत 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 करिया। अगला सवाल बताइए, बताओ बच्चों, सही लग रहा है? है भैया सही है, कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई दिक्कत? लिखता है यदि x का पिता y के भाई और y का बेटा z है, आया है, क्या बात है, बनाइए थोड़ा सा, अरे मम्मा बनाते हैं, आइए देखिए यहां पर कहते हैं फैमिली ट्री बनाते हैं। X का पिता, जो x है, x का जो पिता है, जो x का पिता है वो y का भाई है, ठीक है, और y की जो बेटी है वो z है, y की जो बेटी है वो z है। सवाल यहां पर आता है, और z का जो पिता है वो t है, जो z का पिता है वो उसका नाम क्या है, t है, बन गया। T का एकमात्र साला है, T का एकमात्र साला है, मतलब ये T का साला हो गया। और यदि S का विवाह U के साथ हुआ है, S का विवाह U के साथ हुआ है, T का एकमात्र साला कौन है, S है, मतलब इसका भाई जो है वो S है, और S का विवाह U के साथ हुआ है, ये पुरुष हो गया है, महिला हो गई। तो सवाल आता है तो, और उनकी एकमात्र बेटी X है, उनकी एकमात्र बेटी X है, तो सवाल ये आता है X Y से किस तरह संबंधित है, X जो है Y की क्या हो जाएगी, X जो है वो Y की क्या हो जाएगी। भाई यहां पर आपके साले की बेटी है वो, आपके साले की बेटी आपकी क्या होगी, भतीजी हो जाएगी। आपके साले की बेटी क्या हो जाएगी, आपकी भतीजी हो जाएगी। चाचा कैसे हो जाएगा, चाचा का मतलब क्या होता है, भाई होता है। आपके पिता का भाई आपका चाचा होता है, आपके पिता का भाई आपका चाचा होता है। भाई आपके आपके पिता की जो बहन है उसकी आप क्या होंगे, भतीजी या भतीजा होंगे। तो आपके पिता की बहन के पति के भी आप क्या हो जाएंगे, भतीजी या भतीजा ही हो जाएंगे, और क्या, भतीजी या भतीजे ही हो जाएंगे। हम क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। देखिए यहां पर कहता है, हाँ ये सवाल मैंने आपको कल दिया था, याद है आपको, मैंने कल आपको दिया था। आप में से बहुत लोगों ने नहीं बताया, मुझे बड़ा आहत होता है कि मैं कभी कभी अगर क्वेश्चन मैं आप सभी को करता हूं तो ये सब क्वेश्चन आप नहीं बताते हैं। इन क्वेश्चनों पे ध्यान से देख लिया करिए, एग्जाम में आएगा कभी और गलत होगा, याद रखिएगा। कोई इनमें परफेक्ट नहीं होता है, मैं भी गलत कर सकता हूं, आप भी गलत कर सकते हैं। बस इसका एक मात्र तरीका जो सबसे अप्रोप्रिएट तरीका है कि आप इसकी नंबरिंग कर दीजिए। जैसे यहां पर देखिए 3 15 14 19, यहां पर देखिएगा 3 9 5 14, यहां पर 3 और 5, ये आपका हो जाएगा। कुल मिलाकर के आप ऐसे गिनती गिनिए, 3 के बाद 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ऐसे 15 16 17 18 19 20 नहीं बनेगा, 14 के बाद 15 16 17 18 19 नहीं बनेगा, 20 नहीं बनेगा, 3 के बाद 4 1 5, देखिए सी और ई का पेयर बन जाएगा। ऐसे आपको पर्टिकुलर पेयर बनाने होंगे, ऐसे आपको पर्टिकुलर पेयर बनाने होंगे। आपको पूरा एक बार लेफ्ट टू राइट बच्चों जाना पड़ेगा, फिर उसके बाद एक बार आपको राइट टू लेफ्ट आना पड़ेगा। मतलब एक बार आपको इधर से इधर जाना है, एक बार आपको इधर से इधर जाना है। बात मेरी समझिए बात को। यहां पर चलिए 9 से चलते हैं, यहां पर देखिए 10 11 12 नहीं चलेगा, 5 से चलेंगे 6 नहीं चलेगा, यहां से चलेंगे नहीं जाएगा, यहां से जाएंगे नहीं जाएगा। मतलब आपको लेफ्ट टू राइट केवल एक मिलता है, कहिए हाँ। और राइट टू लेफ्ट की हम बात करते हैं तो ध्यान से देखिएगा, राइट टू लेफ्ट की अगर हम बात करेंगे तो हमको क्या क्या मिलता है। चलिए राइट टू लेफ्ट की तरफ चलते हैं, 5 से चलेंगे 6 7 8 9, यहां पर यानी कि ई और आई का मिल गया एक पेयर, पहला पेयर मिल गया। इसके बाद चलते हैं सी के बाद डी और ई, और देखिए यहां पर क्या हो जाएगा, सी और ई का पेयर मिल गया। इसके बाद चलते हैं एन के बाद ओ, एन के बाद O P Q R S T U नहीं मिला, ई के बाद E F G H I J K नहीं मिला, जे के एल एम नहीं मिला। देखिए यहां पे जे के एल एम नहीं मिला, सी के बाद नहीं मिलेगा, एस के बाद नहीं मिलेगा, एन के बाद क्या हो जाएगा, एन के बाद ओ, एन ओ। मतलब आपको ये वाले जो चार मिलते हैं ये राइट टू लेफ्ट मिलते हैं, और लेफ्ट टू राइट आपको कितना मिलता है, एक, एक दो तीन चार, टोटल चार हो जाएगा। मैंने बताया ना कि मैक्सिमम लोगों से गलती होती है, टाइम खाता है भाई, ये सवाल आपको करने पड़ेंगे, नहीं करेंगे आपको ये लगता है क्या ये नहीं सवाल करूंगा क्या, एग्जाम में भी आएगा भाई।
आपको क्या लगता है एग्जाम में नहीं आएगा? एग्जाम में ही सवाल पूछा जाता है और याद रखिए बड़े धड़ल्ले से आता है और बहुत धड़ल्ले से लोग गलत करते हैं। जो तरीका मैं आपको बता रहा हूं वो तरीका सबसे अप्रोप्रिएट है, इस बात को याद रखना। यहां पर लिखता है 1 मार्च 2020 को कौन सा दिन होगा? थोड़ा तेजी के साथ बताइए, समय भी बहुत तेजी के साथ बसता है, भागता है। देखिए 1 मार्च 2020 की बात करते हैं। सबसे पहले देखिए कितने साल बीत चुके हैं, 2000 साल इधर बीत चुके हैं और 19 साल इधर बीत चुके हैं। और 2020 में क्या क्या बीत गया है, जनवरी, उसके बाद फरवरी और उसके बाद मार्च। मार्च में कितना तारीख बच्चों, 1। फरवरी में देखिए लीप वर्ष की है तो 29। जनवरी में कितना हो जाएगा, जनवरी में 31 हो जाएगा। यहां तक हमको नहीं लगता है किसी को डाउट होगा भाई। देखिए 2000 साल उधर बीत गए और 19 साल इधर, और 20 में कौन कौन से 3 महीने, जनवरी फरवरी बीती है और 20 में 1 मार्च हुआ है। भाई देखिए 2020 में कितने साल बीत चुके हैं, 2000 और 19 साल बीत चुके हैं। 2020वां वर्ष रनिंग में है। जैसे देखो यहां पर 2023 लिखा हुआ है तो आपका क्या होगा, 2022 साल बीत चुके हैं, 2023वां साल रनिंग में है। तो उसी तरीके से यहां पर ये 2000 हो गया, ये 19 हो गया। अब आप देखिए 2000 में जो विषम दिनों की संख्या होती है वो शून्य होती है, क्योंकि हमने सीखा है, यहां पर हमने देखा है कि 100 साल में विषम दिनों की संख्या 5 होती है, 200 साल में विषम दिनों की संख्या 3 होती है, 300 साल में विषम दिनों की संख्या 1 होती है और 400 साल में विषम दिनों की संख्या 0 होती है। और 4 को आधार बना करके हम इसको निकालते हैं। और 19 साल में कितना हो जाएगा, वर्ष प्लस लीप वर्ष, 4 चौके 16। तो हमें टोटल कितना करना है, इसी को जोड़ के काट देना है। यहां पर देखिए 19 4 कितना हो जाएगा, इसको सीधा हम लिख देते हैं 23। 19 4 हम इसको सीधा क्या लिख देते हैं, 23 लिख देते हैं, कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। यहां पर आप देखिए 9 1 10, 10 3 13, 13 1 14 4 हासिल है 1, 2 2 4 2 2 2 4 3 7 1 8 84। इसको 7 से डिवाइड करेंगे, 7 एक अन्नम 7, यहां पर कितना हो गया 1 और यहां पर 4, 7 दूनी 14। शेष कितना आया, 0 आया। और जब भी कभी शेष 0 आएगा तो याद रखिएगा रविवार, अगर शेष 1 आएगा तो याद रखना बच्चों सोमवार। ये बेसिक मेथड है। जब कैलेंडर शुरू हुआ था तो 1 तारीख से शुरू हुआ था, जब कैलेंडर स्टार्ट हुआ था तो 1 तारीख से स्टार्ट हुआ था, लेकिन धीरे धीरे मतलब ये आपको बहुत सारे ट्रिक आपको दिख जाते हैं, बहुत सारे नंबर ऑफ ट्रिक हैं दिन निकालने में। तो बेसिक मेथड मैं भी किसी क्लास में 144 पढ़ाता हूं, किसी क्लास में बेसिक पढ़ाता हूं, जैसे क्लास की डिमांड होती है वैसे मैं बता देता हूं। यहां पर आपके सामने क्या लिखता है, TEN। यहां पर TEN को कितना लिखा जा रहा है देखिए, बताइए थोड़ा तेजी के साथ भैया प्लीज, थोड़ा स्पीड प्लीज प्लीज प्लीज, थोड़ा स्पीड मेंटेन करिए ना, थोड़ा सा, थोड़ा सा, ज्यादा सा नहीं भाई, please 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 please, इतना रिक्वेस्ट कर रहा हूं, थोड़ा सा स्पीड मेंटेन करिए। बताइए कोई तरीका है बताइए। अरे बाप रे बाप, बताइए कोई तरीका समझ में आ रहा है? नमस्कार भैया, कोई तरीका समझ में आ रहा है? हमको तो नहीं मिल रहा है, हमको तो कुछ नहीं समझ में आ रहा है। यहां पर लिखता है टी ई एन को कितना लिखा जा रहा है? बारह। अगर मैं इसको बीस कर दूं, इसको पांच कर दूं, इसको चौदह कर दूं तो कितना हो जाएगा? बीस दस तीस, तीस नौ उनतालीस। अगर इनमें देखिए, यहां पर देखिए ई का मतलब कितना हो जाएगा? पांच। गौर से समझिए, देखिए ई का मतलब कितना हो जाएगा दोस्त? ई का मतलब पांच हो जाएगा, ए का मतलब एक और आर का मतलब अट्ठारह। अट्ठारह पांच तेईस, तेईस एक चौबीस। आपको क्या बनाना है? उनतालीस से बारह बना सकते हो ना, इधर देखो ना, हाँ उनतालीस से बारह बना सकते हैं। इसको कहते हैं दोस्त डिजिट सम कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? Digit sum. Three plus nine equal to कितना हो जाएगा? Twelve, and two plus four equal to कितना हो जाएगा? सिक्स। यहां पर कितना हो जाएगा? Six is the correct answer. Okay चलिए आप आगे की बात बताइए, ध्यान से देखें। यहां पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करते हैं। देखिए बयासी, एक सौ पांच, एक सौ छत्तीस, आपको क्या दिखता है? क्या मल्टीप्लाई है? नहीं है। क्या आपको मल्टीप्लाई दिखता है? नहीं दिखता है। सीरीज का पहला ही स्टेप क्या है, उसको आइडेंटिफाई कर लीजिए कि गुणा होने वाला है या जोड़ होने वाला है। तो जैसे ही आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि गुणा नहीं, यहां पर क्या होने वाला है, जोड़ होने वाला है, तुरंत गैप निकालिए। किसका इंतजार करना है भाई? किसी का इंतजार करना हो तो बताइए, बताइए, किसी का इंतजार करना है तो बताइए, बताइए, बताइए क्या हो जाएगा। यहां पर गैप देखिए, यहां पर कितने का गैप दिखता है? तेईस का। यहां पर तेईस का गैप दिखता है, ठीक है। यहां पर तेईस का गैप दिखता है, ठीक है, कोई बात नहीं। यहां पर तेईस का गैप दिखता है, यहां पर इक्कीस का गैप दिखता है, यहां पर तेईस के गैप के बाद यहां पर इकतीस का गैप दिखता है, यहां पर इकतालीस का गैप दिखता है। अरे वाह, क्या बना रहा है, क्या बन रहा है। सात सात चौदह, यहां पर सैंतालीस का गैप दिख रहा है, और यहां पर कितने का गैप दिख रहा है? तेरह। तेरह में से चार गया नौ, इसके बाद सात में से दो गया छह, सिक्सटी नाइन का गैप दिख रहा है। एक्चुअल में है, ओ सिक्सटी नाइन करें, ओह, तेरह में से चार गया कितना हो जाएगा? तेरह, तेरह में से चार गया तैंतालीस, चौबीस, सिक्सटी नाइन, चार सात नौ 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 सात चार तीन सात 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 तिरासी, fifty nine, fifty nine, fifty nine का गैप दिख रहा है। अरे यार फिफ्टी नाइन है क्या?
कोई ऐसा बच्चा है जो इस क्वेश्चन को आइडेंटिफाई कर सकता है? कोई एक बच्चा ऐसा है जो इस क्वेश्चन को आइडेंटिफाई कर सकता है? तीन सौ, तीन सौ पचास। कौन बताया सबसे पहले? शिवानी, अभिषेक। अभिषेक लॉजिक बताओ, जिसने भी किया है अभिषेक लॉजिक बताओ। विराट लॉज, विराट नहीं, अभिषेक लॉजिक बताओ। नहीं अभिषेक नहीं, अभिषेक ने पहले 333 बताया, फिर वो कोई बता सकता है। विराट लॉजिक बताओ, विराट लॉजिक, लॉजिक बताओ, विराट लॉजिक बताओ, विराट लॉजिक बताओ। कोई लॉजिक बताइए, कोई लॉजिक बताइए, लॉजिक बताइए, लॉजिक बताइए, लॉजिक बताइए, शर्माइए मत, मेरे वाले से अभी भी आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। लॉजिक, ये भैया क्या है, सबके सब कंटिन्यूअस प्राइम नंबर है, सभी के सभी क्या है, कंटिन्यूअस प्राइम नंबर है, और कंटिन्यूअस प्राइम नंबर आपका अल्टरनेट फॉर्मेट में जुड़ा हुआ है। यहां पर कंटिन्यूअस प्राइम नंबर है, अल्टरनेट फॉर्मेट पे जुड़ा हुआ है। मैंने बता दिया, इस बात को याद रखना। तो आपने तरीका गलत बताया है, जो आपने मारा है ये आपने तुक्के से आंसर मारा है, इससे ये साबित हो जाता है, इससे साबित हो जाता है कि आपने तुक्के से आंसर मारा है। मैं जानबूझ के आपसे लॉजिक बार बार इसीलिए पूछ रहा था, मैं इसीलिए आपसे लॉजिक पूछ रहा था क्योंकि ये जो क्वेश्चन था इतना अच्छा था जिसका कोई अंदाजा नहीं है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, लॉजिक से आप जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, 350 हो जाएगा। यहां पर देखिए 6 8 6 14 1 15 350। मैं बस इसीलिए आपसे पूछ रहा था कि एक्चुअल में आपने लॉजिक कैसे निकाल दिया इतना तेज, जबकि एक्चुअल में ये क्वेश्चन लेवल का था। मतलब एक सवाल होता है ना, कभी-कभी कुछ सवाल बहुत अच्छे लेवल के होते हैं, तभी आप सरप्राइज हो जाते हैं, अरे यार ये तो बच्चे बहुत तेज निकल गए, मतलब ऐसी वाली फीलिंग आ जाती है आपको, उसको देख करके अचानक से आपके अंदर वो फीलिंग आ जाती है कि अरे यार असंभव, इतना तेजी से कैसे बता सकते हैं। यहां पर देखिए, यहां पर आगे की बात करते हैं, देखिए ये गोला बन जाएगा और ये नीचे आ जाएगा। एकदम साफ तो नहीं दिखाई दे रहा होगा मुझे मालूम है, एकदम साफ तो नहीं दिखाई दे रहा होगा मुझे मालूम है, एकदम साफ तो नहीं दिखाई दे रहा होगा मुझे मालूम है, लेकिन हम क्या बताएं, ये ऐसे होकर के ऐसे आ जाएगा। ये एक्चुअल में ये डिजाइन बनेगी, यही ऊपर बनेगी, याद रखिएगा ज्वाइंट के साथ में, ये ऊपर बनेगी और ज्वाइंट के साथ में, ध्यान से देखिएगा। तो ये आपका गलत है, ये यहां पर देखिएगा, अब यहां पर जुड़ा हुआ है तो एग्जैक्ट, यहां पर देखिए एग्जैक्ट आपका जुड़ा हुआ तो है, ये हमको लग रहा है यही आपका बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा। एरो बीच में है, एरो बीच में है, एरो छोटा मोटा नहीं हुआ, त्रिभुज बना दिया है, तो हमारा यही वाला आपका करेक्ट हो जाएगा, ए वाला। थोड़ा सा देखने में समस्या हो रही थी इसलिए हम करेंगे, थोड़ा स्पीड करते हैं भाई, स्पीड कम हो गई है अपनी दोस्तों, स्पीड कम हो गई है। स्पीड यार सच में हमको थकान लग रही है, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, इसलिए स्पीड कम है। चल था बताइए 24 की बात करते हैं, क्या हो जाएगा। यहां पर कहता है which number should be interchange to make the equation is correct. Divide को फोकस करो, डिवाइड को चेंज करने की जरूरत है नहीं जरूरत है, डिवाइड को चेंज करने की जरूरत है नहीं जरूरत है, मतलब इसको और इसमें से कोई आंसर है। डिवाइड को चेंज करके चेक करिए, क्या डिवाइड को चेंज करने की जरूरत है? नहीं जरूरत है, बिल्कुल नहीं जरूरत है। तो ए 99% चांसेस यही है कि 2 और 4 में से कोई होगा, और उसमें भी न, इसमें इन दोनों में 99% चांसेस है कि डी होगा। कैसे होगा वो सुनिए, क्योंकि यहां पर देखिए ये आसानी से आपका यहां पर 10 आ जाएगा और यहां पर 5 आ जाएगा, उससे कोई फर्क बहुत नहीं पड़ने वाला है। यहां पर देखिए यहां पर कितना हो जाएगा, ten minus four by two into five plus seven. जब आप इसको करते हैं तो कितना हो जाएगा, यहां पर देखिए आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, 10 और 10 हो गया और 10 गुणे 2 हो जाएगा, ये 20 हो जाएगा और 20 है, पगला गया हूं क्या। यहां पर देखिए 10 हो जाएगा माइनस, यहां पर कितना हो जाएगा 10 और प्लस सेवन, प्लस 10 माइनस 10 कट जाएगा, कितना बच जाएगा, प्लस सेवन ही बच जाएगा। प्लस टेन माइनस टेन कट जाएगा, कितना हो जाएगा, प्लस सेवन ही बच जाएगा। मैंने बताया ना कुछ है बक बक, ये गलत है, यही सही होगा। आराम से आंसर आ रहा है, भांग खाया हुआ है, एकदम आराम से आंसर आ रहा है, पता नहीं क्यों बता रहा है कि वो होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं बच्चों, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है, यहां पर कहता है ए बी सी डी अलग अलग उम्र के सात चचेरे भाई हैं। ए केवल देखिए हमेशा इसको ऐसे करो, थोड़ा तेजी से तलेंगे, 3 4 5 6 और 7, 7 लोग हो गए। यहां पर क्या कहता है, जी जो है वो सी से छोटा है लेकिन डी से बड़ा है। जी जो है वो सी से तो छोटा है तो लेकिन डी से क्या है, बड़ा है। बी उसमें से सबसे छोटा है, बी जो है उसमें से सबसे छोटा है, बी जो है अपना सबसे छोटा है, बी सबसे छोटा है, सातवें नंबर पे हो जाएगा। एफ जो है वो डी से छोटा है, एफ जो है वो डी से भी छोटा है। डी कितने लोगों से छोटा है बताइए, डी कितने लोगों से छोटा है? हमारे पास कितनी जनता थी, 7 लोग थे। बी उसमें से सबसे छोटा है, बी उसमें से सबसे छोटा है। यहां पर ए जो है वो केवल ई से छोटा है, ए जो है वो केवल ई से छोटा है, मतलब नंबर 1 पे ई है, नंबर 2 पे ये है। यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर सी हो जाएगा, यहां पर जी हो जाएगा, यहां पर डी हो जाएगा। सवाल हमसे पूछा क्या जा रहा है, हमसे क्या पूछा जा रहा है, ध्यान से देखिएगा। डी कितने लोगों से छोटा है, 1 2 3 4। डी जो है वो 4 लोगों से, 4 अफराद से छोटा है। डी जो है वो 4 अफराद से छोटा है। कितने लोगों से छोटा है, 4 अफराद से। अगला सवाल बताइए क्या हो जाएगा जनाब, थोड़ा एक बार तेजी से फुल स्पीड मेरे दोस्त, एक बार स्पीड मेंटेन करिए। कल से यार स्टार्टिंग से ही स्पीड लेकर के चलेंगे दोस्तों, कल से स्टार्टिंग से ही स्पीड मेंटेन करके चलेंगे, ठीक है ना। ये मतलब ये गलत बात है, हम लोग क्या करते हैं लास्ट में स्पीड मेंटेन करते हैं, लेकिन कल से फुल स्पीड में पहले से ही चलेंगे। तो तैयार रहिए, ध्यान से सुनिए। एंगल बराबर, थोड़ा तबीयत भी नासाज है इसलिए thirty H eleven M upon two, थोड़ा सा तबीयत भी नासाज है इसलिए हिम्मत थोड़ा सा टूट रही है, नहीं तो और स्पीड बन ही गई होती। यहां पर कितना, ग्यारह गुणे तीस भागे दो, यहां पर सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा, ये दो सौ दस, यहां पर इसको काट दोगे तो पंद्रह हो जाएगा, यहां पर एक सौ पैंसठ हो जाएगा। गौर से देखो, इधर पैंतीस इधर दस, यानी कि पैंतालीस डिग्री आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। पैंतालीस डिग्री आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। इधर देखिए सोलह से एक सौ अट्ठाईस कैसे बनेगा, सोलह पंचे अस्सी, सोलह छक्का छियानबे, सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस। अगर मैं कहूं कि सोलह को आठ से गुणा कर दीजिए, देखिए अगर आप 16 को 8 से गुणा करते हैं और 8 का मतलब क्या हो जाता है, पहला तरीका है कि 16 भागे दो बराबर भी 8 होता है, इसलिए आपने 16 अट्ठे एक सौ अट्ठाईस किया है। तो आपके पास यहां पर दो ऑप्शन है, एक चौदह गुणे आठ है और एक गुणे चौदह गुणे चौदह भागे दो, मतलब चौदह गुणे सात है। इसमें से देख लीजिए दोनों करके जो आंसर होगा वही सही माना जाएगा। चौदह पंचे सत्तर, चौदह संग चौरासी, चौदह सत्ते कितना हो जाएगा, चौरासी, चौदह सत्ते अट्ठानबे हो जाएगा, अट्ठानबे हुआ और चौदह पंचे सत्तर, चौदह संग चौरासी, चौदह सत्ते अट्ठानबे, यहां पर अट्ठानबे और चौदह अट्ठे एक सौ बारह। यहां पर दोनों में से जो भी विकल्प होगा उसको सही माना जाएगा। याद रखिएगा दोनों में से चाहे जो विकल्प होगा उसको सही माना जाएगा, चाहे वो 112 होगा वो भी सही होगा, एक अंठानबे होगा वो भी सही होगा, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, सिमिलरिटी होता है। हमने यहां पर आठ से गुणा किया है तो यहां पर भी आठ से गुणा कर सकते हैं। हम अगले सवाल की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। जैसे इस क्वेश्चन में आपको क्या दिखाई देता है कि सभी तकिया बिस्तर हैं, मतलब जितनी तकिया है, जितनी आपको ये तकिया दिखाई दे रही है, सभी के सभी तकिया क्या हैं आपकी, बिस्तर हैं। सभी तकिया आपको क्या दिखाई दे रही है दोस्तों, बिस्तर दिखाई दे रहे हैं। और कुछ बिस्तर क्या दिखाई दे रहे हैं आपको, अलमारी। कुछ बिस्तर क्या दिखाई दे रहे हैं, अलमारी। और सभी अलमारी यहां पर क्या है, लकड़ी है। क्या है, जितनी अलमारी है सभी के सभी क्या है, लकड़ी है। सभी अलमारी क्या है, लकड़ी है। तरीका आपको मालूम ही है, जिसमें संबंध दिया है उसमें निष्कर्ष निकलता है, जिसमें संबंध नहीं दिया उसमें निष्कर्ष नहीं निकलता है। कहता है कुछ बिस्तर तकिया है, कुछ बिस्तर तकिया। आप हमेशा से इस बात को तवज्जो देते चले आए हैं कि जब भी आप अंदर से बाहर से अंदर जाते हैं तो हमेशा आप कुछ के सेंस में पढ़ते हैं। तो यहां पर देखिए कुछ बिस्तर आपके क्या हो गए, तकिया हो गए। दूसरा कहता है कुछ अलमारी बिस्तर है, बिल्कुल इतनी अलमारी क्या है आपकी, बिस्तर है। तीसरा कहता है सभी लकड़ी अलमारी है। देखिए सभी तो कभी असंभव नहीं हो सकता है, क्योंकि जब आप यहां पर कहते हो सभी अलमारी लकड़ी है और यहां पर सभी लकड़ी अलमारी है तो गलत हो जाएगा ये, क्योंकि ये यहां पर ये हंड्रेड परसेंट, यहां पर देखिए ये हंड्रेड परसेंट है और ये फिफ्टी परसेंट है।
और यहां पर देखिए कभी भी 50% आपका 100% नहीं हो सकता, कभी भी 50% आपका 100% नहीं हो सकता। कई सारे मेथड हैं, कई सारे तरीके हैं, आप किसी भी तरीके से करिए लेकिन उत्तर करिए, चाहे 50% करिए, चाहे नॉट एम ओ नॉट और सम नॉट एंड से करने का प्रयास करिए, चाहे ए ई आई से करिए, चाहे आप क्या बोलते हैं किसी भी तरीके से, चाहे वेन डायग्राम से करिए, कुल मिलाकर के उत्तर निकालिए। जैसे ये सिमिलरिटी है, आप में से कुछ बच्चे इसको डायरेक्ट करने का प्रयास करते हैं। अब मैं तो हमेशा, मेरा तो एक मानना है, जब कोडिंग डिकोडिंग हो, चाहे वो एनालॉजी हो, अगर ये अल्फाबेटिकल दोनों हैं और थोड़ा सा बड़ा नंबर लिखा है, थोड़ा सा अगर बड़ा नंबर लिखा है, तब आप क्या करते हैं, मेरा जो व्यक्तिगत रूप से मानना है तो मैं तो क्या करता हूं, मैं तो यही करता हूं भाई, आराम से साइड में लिख लेता हूं, क्योंकि बताने के लिए आराम से साइड में लिख लेता हूं और साइड में लिख करके ऐसे लाइन खींचता हूं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। क्या हो जाएगा देखिए, यू ओ सी आर, यहां पर क्या हो जाएगा, ई जी ए हो जाएगा, ये ये बन करके आपका हो जाएगा तैयार, ठीक है ना। चलिए हम आगे की बात करते हैं। क्या लिखता है, एक कक्षा में 48 लड़के हैं जिनकी लंबाई संतावन सेंटीमीटर है, जिनकी लंबाई कितना है, संतावन सेंटीमीटर है। यदि वे लड़के, यदि ये लड़के के 4-5 भाग का गठन है और लड़कों के कुछ कक्षा, कुछ संख्या कक्षा के विद्यार्थियों की कुल संख्या की 3/4 है, तो कक्षा में लड़कियों की संख्या क्या है? अरे बाप रे बाप, क्या हुआ और क्या हो जाएगी, आप बताने का प्रयास करिएगा। पता नहीं क्या क्या है भैया, इतना बड़ा सवाल है हमको नहीं आता, इतना बड़ा सवाल है, देखिए इतना बड़ा सवाल है, मैं झटके में मार दूंगा, खत्म हो जाएगा सवाल। आप ये देखिए, इसको आप कर लीजिएगा बाद में, एज का उसका सवाल है, एज ओज का संख्या, इसको आप कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए यहां पर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 32 की बात करते हैं। दोस्तों एक बार सेशन को पहले लाइक कर दीजिए, आप जितने भी साथी हैं, जितने भी हमारे साथी हैं, एक बार सेशन को लाइक जरूर कर देंगे। बहुत शानदार यार सही बात है ना, बहुत तबीयत आज खराब थी, हिम्मत ही नहीं हो रही थी क्लास लेने की, तो दिन भर कोई क्लास नहीं लिए, तो शाम को कमरे बैठे बैठे थक गए। हमने कहा यार चलो पढ़ाते हैं, अब थोड़ा हो सकता है थकान लग जाएगी तो रात में नींद भी आ जाएगी। लिखता है एक पंक्ति के आरंभ से तेरह ए जो है, किसी पंक्ति के आरंभ से किस स्थान पे खड़ा था, तेरहवें स्थान पे, वो मेरे शरीर से मेरे समझ में आ रहा होगा। ए और बी के बीच में दो व्यक्ति हैं और बी जो है वो ए के बाद खड़ा है, बी जो है वो ए के बाद खड़ा है, बी जो है वो ए के बाद खड़ा है। सवाल यहां पर आता है, यदि पंक्ति में, यदि पंक्ति, यदि पंक्ति में पहले आठ व्यक्ति को हटा दिया जाए तो कतार के आरंभ से बी का स्थान क्या होगा। अच्छा ये बताओ, यहां पर हमारे पास इसकी पोजीशन तेरहवीं है, इसकी पोजीशन तेरहवीं है, तो आप कहते हो आठ लोगों को हटा दिया जाए। भैया तेरह में से अगर आप आठ लोगों को हटा दोगे, जब आठ लोगों को घटा ही हटा ही दोगे कितने लोग बच जाएंगे भाई? तेरह में से आठ घट गया, आपका कितना हो गया, यहां पर तेरह में से आठ घट गया, आपका कितना हो जाएगा पांच। यहां पर देखिए पांच हो गया कहीं यहां, मतलब ये आगे से पांचवां हो गया, छह सात एक आठवां हो जाएगा। किस नंबर पे आ जाएगा दोस्त? आठवें नंबर पे आ जाएगा। सात कैसे हो जाएगा? भक्त डांट सुन लिए एक ठू, मतलब मेरे मुंह से डांट सुने बिना काम नहीं चलता। सात कैसे हो जाएगा? पापी हो क्या तुम, हैं? पापी हो क्या? ये बताओ गुरु, तेरह में से तुमका आठ माइनस करना है, तुम्हारा कितना हो गया? पांच हो गया कि ना हो गया? तेरह में से तुम आठ अगर माइनस कर दे वो तो कितना बचे तुम्हारे पास? पांच बची ना। तो ई पोर्शन तक जितना लोग थे उतना लोग कितना लोग हो गए? पांच छह सात एक आठ लोग। तुम लोग गजबे इंसान हो भाई साहब, गजबे गलत करते हो कहो कोनो क्वेश्चन में, मतलब हमका बड़ा सरप्राइज हो जाता है किसी किसी में, लगता है अरे भैया ये लोग तो आग उगल दिए और जब आसान सवाल आता है तो उसमें फुस्सू मार जाते हैं। चलिए अगले की बात करते हैं। यहां पर देखिए क्या हो जाएगा, डायनासोर, स्तनधारी, प्रारंभिक सरीसृप, जीवाणु और मछली। देखिए जब अगर मैं बात करता हूं जो हमारे पृथ्वी पर जीवन का स्तर शुरू हुआ, हमारे पृथ्वी पर जो जीवन का क्रम शुरू होता है, तो हमारे पृथ्वी पर जीवन का क्रम कहां से शुरू होता है? जीवाणुओं से शुरू होता है। सबसे पहले जीवाणु आते हैं, जीवाणु कहां पे बदले? फिर मछलियों के प्रारंभ में बदलते हैं, फिर वहीं से सरीसृप का जन्म होता है, फिर उसके बाद डायनासोर आते हैं, फिर उसके बाद हम लोग आते हैं। हम लोग तो बड़े बाद में आए यार, हम लोग से पहले बकरी वकरी सब एकदम मार्केट में टहला करती थी, कुत्ते उत्ते मार्केट में टहला करते थे, वो कहते थे ये पृथ्वी हमारे लिए बनाई गई है, लेकिन पता नहीं कहां से इंसान आ गए और सबको गुलाम बना लिए। डायनासोर तो पहले ही उनका चिरचिरवा बच गया, वो भाग गए छोड़ के, वो इंसानों से टकरा नहीं पाए, उनकी हालत खस्ता हो गई और भाग गए। यहां पर आप अगर देखते हैं तो क्या हो जाएगा, ये सवाल देखिए, मैंने आपको कहा था इसके दो तीन तरीके हैं और कोई तरीका है ही नहीं। अगर तुमका जोड़ना आता है भैया तो कर सकते हो। देखिए 18 15 21, यही लिए हमारे साथ जोड़ना सीख जाओ, ऐसे ही जोड़ा करो। यहां पर देखिए आठ पांच तेरह, तेरह एक कितना हो जाएगा, तेरह एक चौदह, चौदह सात कितना हो जाएगा बाईस, और बाईस आठ कितना हो जाएगा उनतीस, उनतीस का नौ हासिल आया दो। यहां पर एक दो चार और चार के बाद कितना हो जाएगा चार दो छह, सिक्सटी नाइन, और यहां पर कितना हो जाएगा दो दो चार एक पांच प्लस पांच, नंबर ऑफ लेटर करके सेवेंटी फोर कर दिए। भैया तुमका सबसे पहला स्टेप तुम्हारा ये होना चाहिए कि तुमका जोड़ना बहुत अच्छे से आना चाहिए। जितना अच्छा तुमका जोड़ना आएगा भैया उतना अच्छा तुम कर पाओगे। हम फिर से आपसे यही बात कह रहे हैं कि जितना अच्छा तुमको जोड़ना आएगा उतना अच्छा। क्वेश्चन का लेवल कमजोर है, ईमानदारी से बताना, जिम्मेदारी से बताना। तुम भी तो देखते हो सबको, ये थोड़ी ना एक मैं नहीं देखता, तुम भी तो देखते हो सबको। क्या एक क्वेश्चन के लेवल कमजोर है? नहीं है ना, क्वेश्चन का लेवल कमजोर नहीं है ना, ये चीजें हैं ना, कर सकते हो ना।
ये आप क्वेश्चन बना सकते हैं कि नहीं बना सकते? अच्छे क्वेश्चन है। यूपी कांस्टेबल इससे बाहर आएगा? तुम अपने मन पे हाथ ईमानदारी से बताओ, तुम मेरी तरफ देख करके बताओ, अपने ईमानदारी से बताओ, क्या इससे बाहर आएगा यूपी पुलिस कांस्टेबल? यार क्या आएगा वो, फिर वो बैंक नहीं हो जाएगा, इससे बाहर क्या हो जाएगा? यहां पर देखिए जैसे A at the A has B का मतलब क्या हो जाएगा? ए जो है वो बी का पिता है, मतलब जो जी है वो फादर है, किसका फादर है? एम का फादर है। यहां पर चलिए M has, M has T, M जो है वो फादर है, किसका फादर है? टी का फादर है। यहां पर चलिए T percentage S, T percentage S का मतलब क्या हो जाएगा? टी जो है वो माता है, टी जो है वो माता है एस की, टी जो है वो माता है, किसकी माता है? एस की। टी जो है मम्मी है, किसकी मम्मी है? एस की। यहां पर देखिए S at the rate H, S at the rate H का मतलब क्या हो जाएगा? जो एस है वो एच की बहन है, जो एस है वो बहन है, किसकी बहन है? एच की बहन है। यहां पर देखिए H and R, H and R का मतलब क्या हो जाएगा? एच जो है वो आर का पुत्र है, एच जो है वो बेटा है, किसका बेटा है? आर का बेटा है। इन दोनों की शादी करा दीजिए। सवाल यहां पर कहता है R and W, R and W का मतलब क्या हो जाएगा? आर जो है वो डब्ल्यू का पुत्र है, आर जो है वो डब्ल्यू का पुत्र है। इनकी शादी मत करा देना अभी, नहीं तो गड़बड़ा आ जाएगा, सब नाश हो जाएगा। यहां पर कहता है W at the rate U, W at the rate U का मतलब क्या हो जाएगा? जो डब्ल्यू है वो यू की क्या है? बहन है। सवाल आपसे कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? अरे बाप रे बाप, यहां पर कहता है जी जो है वो टी का दादा है, जी जो है वो टी का दादा है, जी जो है वो टी का दादा है, सही है। डब्ल्यू जो है वो एच की नानी है, डब्ल्यू जो है वो एच की नानी है, सही है। यहां पर देखिए एम जो है वो एस का नाना है, एम जो है वो एस का नाना है, ये भी सही है। अरे यार सब सही है, बना है, सही बना है भाई। आर जो है वो टी का पति है, आर जो है वो टी का पति है, आर जो है वो टी का पति है, भाई सब सही है यार। आर जो है वो टी का पति है, आर जो है वो टी का, आर टी का पति है, भाई सब सही हो गया यार, कुछ गड़बड़ तो करना पड़ेगा। एच जो है वो टी का दादा है, एच जो है वो जी जो है वो टी का दादा है, सही है भाई, सब सही बन गया यार, कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? डब्ल्यू जो है वो एच की नानी है, डब्ल्यू जो है वो एच की नानी है, नानी नहीं दादी है, वाह। डब्ल्यू जो है वो एच की नानी नहीं होगी। देखिए आपके पापा की मां है, ये क्या हो जाएगी? दादी हो जाएगी। बना सही था यार, मुझे लगा इतना तेज मैं बना रहा हूं, पता नहीं सही होगा कि नहीं सही होगा। बी बिल्कुल दादी, यहां पर क्या हो जाएंगी? दादी जी हो जाएंगी, जिंदाबाद। ओ भैया हेलो अजीत, गलती नहीं, दादी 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 दादी। यहां पर कहता है लखनऊ से गई पटना, पटना से गई भोपाल, भोपाल से गई जयपुर। लखनऊ पटना भोपाल जयपुर सबके सब क्या है? राजधानियां हैं। तो यहां पर देखिए शिमला मसूरी इंदौर पुणे, शिमला मसूरी इंदौर पुणे। देखिए यहां पर क्या हो जाएगा? शिमला कहां जाओगे? शिमला, शिमला खाने जाओगे शिमला मिर्च? बताइए बताइए, शिमला खाने जाओगे शिमला मिर्च? बताइए, यहां पर शिमला जाओगे शिमला मिर्च खाने? चलिए शिमला आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, शिमला। हम अगले की बात करते हैं, ध्यान से देखिए, ये डिजाइन तो आपकी बन जाएगी बच्चों हंड्रेड परसेंट। यहां पर देखिए कॉकपिट हवाई जहाज में होता है। कॉकपिट कहां पर होता है मेरे दोस्त? हवाई जहाज में। दोस्त कल से समय से आ जाया करिए, तो हम लोग करेंगे, थोड़ा सा तबीयत नासाज थी इसलिए नहीं, आप कमेंट भी करके थोड़ा सा बताया करिए। जैसे यहां पर देखिए कॉकपिट क्या होता है, जो आगे वाला पोर्शन होता है उसी को कॉकपिट कहते हैं, जहाज में होता है। उसी तरीके से क्या हो जाएगा, घर में क्या होते हैं, कमरे होते हैं। लेकिन याद रखिएगा जहाज में कॉकपिट होता है तो कक्षा में क्या होंगे, छात्र हो जाएंगे। कक्षा में क्या हो जाएंगे, छात्र हो जाएंगे। कक्षा में क्या हो जाएंगे आपके, छात्र हो जाएंगे। कक्षा में छात्र हो जाएंगे, या कमरे में घर हो जाएगा, गलत। यहां पर शीशे में क्या हो जाएगा, पेंसिल, गलत। पेंडल में साइकिल हो जाएगी, गलत। तो पहला ही केवल हमको करेक्ट आंसर दिखता है, first is a correct answer. पढ़ने का तरीका इंपॉर्टेंट होता है। कोई बात नहीं, कल से आप रेगुलर आइए, क्लास करिए, प्रॉब्लम नहीं होगी। कल से आप आइए, रेगुलर क्लास करिए, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ये वर्णमाला का सवाल है, देखिए दाएं से आठवां अक्षर। अब आप देखिए, आपको ये मालूम होना चाहिए, जैसे ये हमारी वर्णमाला होती है, ये लेफ्ट पोर्शन होता है, ये राइट पोर्शन होता है। यहां पर देखिए दाएं से आठवां अक्षर, उसने क्या कहा, बाएं से आठवां अक्षर के दाहिने सातवां अक्षर। अब आपको ये मालूम होना चाहिए, अगर कुछ लेफ्ट और राइट है तो ये प्लस हो जाता है, अगर यही लेफ्ट और लेफ्ट लिखा होता तो माइनस हो जाता। तो ये आठ सात कितना हो जाएगा, पंद्रह, और लेफ्ट से पंद्रह अक्षर कहता है। दूसरे आधे भाग को उलट दिया जाए, दूसरा आधे भाग का मतलब सेकंड अर्धांश, ये वाले भाग को। भाई टोटल 26 अक्षर होते हैं ना, 26 को डिवाइडेड बाई टू करते हो तेरह नहीं आता है, पंद्रह गिनना है। यहां पर देखिए तेरह हो गया, इसके बाद चौदह एक पंद्रह, वाई, वाई आ गया, खत्म। वाई आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तो कुल मिलाकर के अगला सवाल ये रहा, आप इसको कर लीजिएगा। और इसकी जो वो होती है आपकी, ध्यान से देखिएगा, जो इसकी पीडीएफ होगी आपकी वो टेलीग्राम पर मिल जाएगी। जो दोस्तों इसकी पीडीएफ होगी वो टेलीग्राम पर मिल जाएगी। मेरे सभी साथी एक बार सेशन को लाइक ज़रूर कर दिए, ठीक है ना। तो सभी साथी सेशन को लाइक ज़रूर कर देंगे। देखिए जो इसका टेली, इसका जो पीडीएफ होता है, मैं क्या करता हूँ, समय पर आप सभी को दे देता हूँ, ठीक है ना। मैं इसको सभी को आपको सभी, सभी को दे देता हूँ, सभी को आपको पीडीएफ दे देता हूँ। तो आप इस पीडीएफ को ज्वाइन कर सकते हैं मेरे साथ में। यहाँ पर आप सभी बच्चे इस पीडीएफ को ज्वाइन कर सकते हैं मेरे साथ में, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के ये पीडीएफ मैं आपको दे देता हूँ, आप पीडीएफ को ज़रूर ज्वाइन कर ली, पीडीएफ ज़रूर देख लिया करें। सभी साथियों से गुजारिश है, आप थोड़ा टेलीग्राम में एक्टिव भी रहा करें।
थोड़ा टेलीग्राम में आप सभी बच्चे एक्टिव भी रहा करें, ठीक है ना, थोड़ा सा एक्टिव रहा करें, ज़्यादा एक्टिव रहने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपसे ज़्यादा रहने के लिए नहीं कह रहा हूँ, ठीक है ना। थोड़ा सा आप रहेंगे तो ज़्यादा लाभान्वित रहेंगे। बाकी जो भी कोर्सेज हैं आप इसको यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। कल सभी लोग सेशन के साथ ज़रूर जुड़िएगा। Thank you so much, आप सभी का स्वागत है, प्रणाम है सबको। कल मिलेंगे, दुआ करिए कि स्वास्थ्य जल्दी ठीक हो जाए, ठीक है ना। बाय बाय, टेक केयर। अरे बाप रे।